Hello everyone, you are welcome to Best Notes tutorial again, and today we will be talking about Virginia Woolf and the novels. So, uh, as you know, we are uh, taking the writers one by one. हम सभी अब एक uh, एक एक करके सारे राइटर्स को ले रहे हैं और होपफुली आप लोगों की तैयारी शुरू कर चुके होंगे, आप लोग अच्छी तैयारी चल रही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं फिर से आज का टॉपिक। ये है आपका Virginia Woolf. रिक्वेस्ट है पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए क्योंकि काफ़ी लंबी वीडियो है, लेकिन एक एक राइटर को अगर आप अच्छे से नहीं समझेंगे, एक एक वर्क को आप अच्छे से समरी नहीं देखेंगे तो आपको कैरेक्टर याद नहीं होंगे और ये फैक्ट है। ऑलराइट, तो स्टोरी कम से कम हमें याद रहे, इसके लिए आप इसे पूरा देखिए। तो Virginia Woolf की डेट ऑफ बर्थ याद रखिए क्योंकि एक क्वेश्चन आपका राइटर्स के डेट डेट ऑफ बर्थ से आएगा ही आएगा। तो जो 42 राइटर्स हैं उसमें आप 42 राइटर्स की डेट ऑफ बर्थ और जब उनकी डेथ हुई ये जरूर याद कीजिए। इनके साथ और भी फैक्ट आप लोगों को बाद में याद करवाए जाएंगे। चलिए नॉवल से देखते हैं। सबसे पहले आपका दी वॉइस आउट, हम सबसे पहले जो नॉवल है वॉइस आउट के बारे में देखेंगे। उसके बाद देखेंगे मिसेस डॉलवे, तो उसके बाद है आपके पास में the lighthouse. Then we will be talking about Orlando, a biography, the waves, and later we will talk about the Flush, a biography. उसके बाद हम द इयर्स जो नेक्स्ट नॉवल है उसके बारे में देखेंगे। Next is between the acts, इसकी स्टोरी कंप्लीट हम uh, जानेंगे। Jacob's Room summary, later we will see Jacob's Room and some more works we will know in this novel, in this PPT and the PDF you can call it. तो इस PDF में पूरे जो वर्क्स हैं, जितने इंपॉर्टेंट इसमें आपके कैरेक्टर्स हैं, ईयर्स हैं, सारी चीज़ें हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं वन बाय वन। तो जो ये नॉवल है आपकी दी वॉइस आउट, ये पब्लिश हुई थी आपकी 1950 में और जब उसकी एज थी 33। By her half brothers imprint Gerald Duckworth and company limited, इन्होंने इसे पब्लिश किया था। यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो है वो इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो है कि इसका जो ओरिजिनल नाम था वो क्या था। तो ये है आपका मैलिम्ब्रोसिया। जो वर्क है उसका नाम था आपका मैलिम्ब्रोसिया। और जैसे कि हमें पता है कि जो Virginia Woolf थी वो अपने वर्क्स को काफ़ी ज़्यादा क्या किया करती थी, चेंज किया करती थी। जो भी ड्राफ्ट वो लिखा करती थी काफ़ी सारा चेंजेस उसमें किया करती थी। अब अगर हम देखें कि an earlier version version of the Voyage Out has been reconstructed by Woolf scholar Louis DeSalvo, Louis DeSalvo ने भी इस पर वर्क किया था and is now available to the public under the intended title. DeSalvo argues that many of the charges Woolf made in the text were in response in changes in her own life. तो जो डिसाल्वो है उन्होंने ये भी कहा है इस वर्क के बारे में कि जो ये टेक्स्ट में इतने सारे चेंजेस हुए वो क्योंकि जो राइटर है वुल्फ, Virginia Woolf जो राइटर थी, उस उनकी लाइफ में चेंजेस हुए, इसलिए उन्होंने सारी चीज़ें ये चेंज की। अगर हम इस नॉवल की स्टोरी के बारे में बात करें तो ये है एक, the novel is set on a ship bound on bound for South America. जो शिप है वो जा रहा है South America and a group of young Edwardians, Edwardians हैं वो ऑन बोर्ड हैं, उस शिप में हैं और इसी की स्टोरी है। और उनके बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग होती है और मिसमैच यर्निंग है, उस चीज़ के बारे में ये स्टोरी है। In the novel are hints the themes that would emerge the later work, including gap between preceding thoughts and spoken word and follows and lack of concordance between expression and underlying intention. यहाँ पे जो एक इम्पोर्टेंट बात है Virginia Woolf के बारे में, वो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस नॉवल की क्या है, आ, हम कह सकते हैं आ, उन्होंने इसको काफ़ी यूज़ किया है। तो ये एक टर्म आपको याद रखना है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, ओके, उससे ये रिलेटेड है इससे, और स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस से भी काफ़ी सारे आ, बार क्वेश्चन पूछा गया है। मिसेस डॉलोवे की बात करें तो मिसेस डॉलोवे जो हुए पब्लिश हुआ था ये जो वर्क वो 1925 में हुआ था और इसमें जो बात की गई है वो है आपका क्लैरिसा डॉलोवे के बारे में। ओके, जो पूरा हम कह सकते हैं कि प्रोटैगनिस्ट ऑफ द वर्क है वो है आपका क्लैरिसा डॉलोवे। अब middle aged society women to organise a party even as her life is paralleled with the Septimus Warren Smith. तो यहाँ पे जो नेक्स्ट जो वर्क, नेक्स्ट जो कैरेक्टर है वो है आपका Septimus Warren Smith. He is a working class veteran who has returned from the First World War, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से आया हुआ है, बियरिंग डीप साइकोलॉजिकल स्कार्स। और uh, उनकी जो, जैसा मैंने कहा आपको, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियस नॉवल जो हैं वो आपकी साइकोलॉजिकल uh, चीज़ों पर लिखी जाती हैं, उसमें हम साइकोलॉजी को इन्वॉल्व करते हैं उन चीज़ों में। तो जो ये आपका कैरेक्टर है सेप्टिमस वॉरेन स्मिथ, ये क्या है, साइकोलॉजिकल स्कार्स इसको मिले हुए हैं, कहाँ से, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट से। मीन्स वो इमोशनली वुंडेड है, समझ में आ रहा होगा आपको कि इमोशनली वुंडेड, ठीक है, वो भावनात्मक तरीके से काफ़ी डीप इन्फ्लुएंस्ड है या हम कह सकते हैं अफेक्टेड है, बैडली अफेक्टेड है। नेक्स्ट जो वर्क है आपका है to the light house, publish हुआ था आपका 1927 में, set on two days ten years apart.
ओके, जो दो दिन पे इसकी स्टोरी है। The plot centres on the Ramsay family's anticipation. जैसा मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि आप, अ, सिंपली ये कर सकते हैं कि जो, अ, वर्क है स्टोरी आप याद रख सकते हैं, लेकिन उन जो वर्क है उनके आगे आप जो प्रोटैगनिस्ट हैं उनको ज़रूर लिखिए, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर क-, जो केसेस होते हैं उनमें प्रोटैगनिस्ट को पूछा जाता है। तो यहाँ पे जैसे आपने मिसेस डॉलोवी लिखा और उसके आगे आपने क्लैरिसा लिख लिया, सेप्टिमस वॉरेन स्मिथ लिख लिया, सिर्फ दो वर्क, अ, दो कैरेक्टर लिख लिए, तो इस तरह से आपके अपने जो, अ, पर्सनल नोट्स हैं वो भी तैयार हो जाएंगे। तो 1927 में आपका हुआ था, अ, light to the light house, ये पब्लिश हुआ था। उसके बाद है आपका जो यहाँ पे स्टोरी है, अ, वो है आपका Ramsay family. Alright, Ramsay family's anticipation of, of and reflection upon a visit visit a lighthouse and connected, uh, familial, let's see that familial tensions. उनके जो लाइट हाउस में उन्होंने टू द लाइट हाउस जो है वहाँ पे रैमसे फैमिली जा विजिट करती है, इसी पर स्टोरी है। And one of the primary theme of the novel is struggle in the creative process, uh, that beset painter Lily Briscoe. यहाँ पे पेंटर लिली ब्रिस्को के बारे में है। While she struggles to paint in the midst of the family drama. और जो ये स्टोरी है यहाँ पर, अ, जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है वो है आपकी, मैंने आपको हमेशा कहा है कि आप जब भी वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले अपना पेन और नोटबुक लेके बैठें तो आपके नोट्स तैयार होंगे। मैं नोट्स तैयार करने में भी हेल्प करता रहूँगा। तो ये है आपका Lily Briscoe, uh, to the light house, light house की। वो क्या है, एक पेंटर है। अब क्वेश्चन आ सकता है कि वो क्या है, तो वो एक पेंटर है और उसको पेंट करने में प्रॉब्लम आती है अपनी फैमिली के बीच में। The novel is also meditation upon the lives of nations, uh, inhabitants in the midst of war. तो आप समझ सकते हैं कि जो एक्चुअल में जो कै-, कैरेक्टर है लिली ब्रिस्को, वो किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लोगों को। ऑलराइट, अब जो फैमिली है उसमें पूरी फैमिली में टेंशन है, तो वो जो सेंटर कैरेक्टर है आपका लिली ब्रिस्को है, उसे प्रॉब्लम हो रही है पेंट करने में, ठीक है। और पेंट क्या होता है, एक क्रिएटिव वर्क है, तो क्रि-, ये जो पेंट है करने में उसे प्रॉब्लम हो रही है। तो आप देख सकते हैं कि जो मिडिल ऑफ वॉर जो इंग्लैंड की सोसाइटी है या जो कोई कंट्री है उसमें उन्हें भी क्या हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है। उसी चीज़ को जो एक मेंटल कंडीशन लोगों की है उसको, आ, एक्चुअल में जो राइटर है Virginia Woolf वो शो करना चाह रही है कि किस तरह की प्रॉब्लम्स लोगों, लोग झेल रहे हैं। अब यहाँ पे बात आती है फिर से एक वर्ड जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियस नॉवल है, इसे बार-बार इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोगों को वैसे ही याद हो जाए वीडियो के लास्ट तक, ठीक है। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियस नॉवल है ये, इसलिए साइकोलॉजिकल जो इन्फ्लुएंस है लोगों के वो राइटर शो करना चाहता है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियस नॉवल में, हाँ, ठीक है। The novel is also okay, we have, uh, gone through this one. And of people left behind, जो क्या हो चुके हैं, अ, जो वॉर की वजह से पीछे रह चुके हैं। It also explores the passage of time and how women and forced by society to allow men to take emotional strength from them. तो यहाँ पर, अ, क्या है कि इमोशनली हम किस तरह से स्ट्रेंथ कर सकते हैं लोगों को, उस चीज़ के बारे में है। नेक्स्ट जो वर्क है वो है आपका ऑरलैंडो अ बायोग्राफी। इसका जो सबटाइटल है वो याद रखना है आपको, a biography. Orlando a biography 1928। जो ऑरलैंडो है वो उसका सबटाइटल जैसा मैंने कहा कि ये इंपॉर्टेंट है आपका, और उसमें 1928 में ये पब्लिश हुई थी, one of Virginia's lightest novel. Okay, अब पैरोडिक बायोग्राफी, यहाँ पे ये ध्यान रखना कि ये आपकी क्या है, एक पैरोडी है। अब पैरोडी क्या होती है अगर आप लोगों को नहीं पता तो पैरोडी मीन्स होता है जिसमें हम किसी का मजाक बनाते हैं। So, uh, parody, parodic biography of a young nobleman who lives for 3 centuries. ये जो ऑरलैंडो है ये 3 सेंचुरी, 300 साल तक जिंदा रहता है, right, without ageing much past 30, और लगभग 30 साल का रहता है। ये भी पूछा जा सकता है कितने साल तक रहता है, ओके, मीन्स कितने साल का वो रहता है 30 में। But who does abruptly turns into a women, लेकिन 30 साल बाद इसके बाद तेजी से वो एक वुमेन हो जाता है, राइट, औरत बन जाता है। The book is in part a portrait of, uh, Woolf's lover Vita Sackville West. तो जो वुल्फ का एक लवर था वो था वीटा सैकविल वेस्ट ना, इसको उन्होंने रिप्रेजेंट किया है इसमें। Was mean to console Vita for the loss of her ancestral home Knole House. अब ये जो वीटा है उसको कंसोल करना चाह रहे हैं क्योंकि उसका एंसेस्ट्रल होल, अ, होम जो है वो उसके हाथ से जा चुका है। दो it is also a satirical treatment of Vita and her work. In Orlando, the techniques of historical biographers are being ridiculed. यहाँ पे क्या है जो, अ, हिस्टोरिकल बायोग्राफिक, बायोग्राफी, बायोग्राफर्स हैं, सॉरी, ये, ये है, इनको रिडिक्यूल किया गया है, इनका मजाक बनाया गया है। The character of a pompous biographer is being assumed for it to be mocked. तो ये जो ऑरलैंडो है ये 3 सेंचुरीज के लिए जीता है और 30 साल तक ही बना रहता है, लेकिन जल्दी फिर ये क्या होता है, अब्रप्टली, अ, चेंज हो जाता है वुमेन में। इसमें हमारा जो है, इसमें जो मॉक किया गया वो हिस्टोरिकल बायोग्राफर्स को किया गया है, ये इसकी स्टोरी है। उसके बाद आते हैं द वेव्स के बारे में देखते हैं। द वेव्स जो है वो पब्लिश हुई थी आपकी 1931 में और, अ, presents a group of 6 friends whose reflections which are closer to, uh, recitative than to interior monologues proper. यहाँ पे इंटीरियर मोनोलॉग भी यूज किए गए हैं। Create a wave like atmosphere is more akin to prose poem than a plot centred novel. अब ये जो है इसको प्रोज पोएम की तरह इसको, अ, प्रेजेंट्स किया गया है।
और जो वेव की स्टोरी है वो किसके ऑल अराउंड घूमती है? सिक्स फ्रेंड्स के ऑल अराउंड घूमती है। फ्लश जो है ये भी एक बायोग्राफी लिखी हुई है। अ बायोग्राफी 1933 में इसको पब्लिश किया गया था। A part fiction part biography of a cocker spaniel own by Victorian poet Elizabeth Barrett Browning. तो ये जो है ये एक पार्ट बायोग्राफी है किसकी? द कॉकर स्पैनल की। ओके, और एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग का जो पोइट है, विक्टोरियन पोइट है फेमस, उन्होंने इस जगह को ओन किया था। The book is written from the dog's point of view. बहुत ही इंपॉर्टेंट एक यहाँ पे ये फैक्ट है। ओके, इसे ध्यान से आप लोगों को नोट भी करना है कि जो डॉग्स पॉइंट ऑफ व्यू से लिखी गई है फ्लश, उसको उस वर्क का नाम क्या है और वो किसने लिखी है? तो Virginia Woolf ने लिखी है, ठीक है। और ये एक बायोग्राफी है। Woolf was inspired to write this book from the success of Rudolf Bashir's play The Barretts of Wimpole Street. जब रुडोल्फ बेसियर ने the Barrett of Wimpole Street लिखी थी तो उसने किसको इंस्पायर्ड कर दिया? Virginia Woolf को। और उसने लिख डाली फ्लश द बायोग्राफी। और उसने देखो कितना फनी है कि डॉग्स पॉइंट ऑफ व्यू से उसने लाइफ को आ, देखा होगा, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग इसकी कहानी होगी ज़रूर। Street. In the play, Flush is on stage for much of the action. The play was produced for th- first time in 1932 and the actress was Catherine Cornell. ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है वो ये और ये आपके हैं। द ईयर्स यहाँ पे आपका नेक्स्ट वर्क है। ओके, है टाइटल पिछले पेज में रह गया इसका। जो जो ईयर्स है ये पब्लिश हुआ है आपका 1941 में। Traces the history of gentle Particker family. यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये पार्टिकर फैमिली है, ये छोटी छोटी चीज़ें आपको उसी वर्क के साथ में आपको, अगर आप इसको ध्यान से लिखेंगे और ये नोट्स बनाएंगे तो आपको एक पेज में इजीली ये सारे नोट्स बन जाएंगे। तो पार्टिकर सॉरी पार्जिटर फैमिली जो है उसका ये रिकॉर्ड है, उनके बारे में है, और ये कब से है? 1880s to the present day of the mid 1930s। ये तब तक ये आ, इनकी फैमिली में जो भी हुआ है ना उसके बारे में था। The novel had its origin in a lecture Woolf gave in the National Society of Women Service in 1931। जो Virginia Woolf ने एक लेक्चर दिया था 1931 में, वहाँ से इसकी स्टोरी की शुरुआत है। An edited version of version of which would later be published as Professions of Women. तो इसको जो बाद में इसका जो वर्जन बना था वो प्रोफेशन ऑफ द वुमेन नाम से पब्लिश हुआ था।
Profession for the women. Woolf first thought of making uh, this lecture the basis of a new book length book length essay on women, uh, as this time taking a broader view of their economic and social life rather than focusing on women as artists as the first book had. They soon jettisoned the theoretical framework for her novel essay and began to rework the book solely as fiction narrative, but some of non-fiction material she first intended intended for this book was later used in Three Guineas. उन्होंने जो ये थ्री गिनीज जो वर्क लिखा था 1938 में, उन्होंने उस लेक्चर को उसमें इनकॉर्पोरेट किया था, उनमें यूज़ किया था। नेक्स्ट आपका वर्क है between the act, her last work. ये जो वर्क है उनका लास्ट वर्क है। ये इन्फॉर्मेशन, इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करते रहनी चाहिए, कौन सी फर्स्ट वर्क है, कौन सेकंड, कौन लास्ट वर्क है। फर्स्ट और लास्ट तो आप लोगों को अगर पिछली वाली वीडियो में थॉमस हार्डी में भी मैंने इस चीज़ पे फोकस किया था कि आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है, क्योंकि ये चीज़ें पूछी जाती हैं। और जो लेक्चरर का या एलटी का एग्ज़ाम होता है या आप कहीं किसी भी TGT या pgt का जो लेवल का कोई भी एग्ज़ाम है आपका, वो आपका फैक्ट बेस्ड होता है। जितने ज़्यादा फैक्ट आपको याद होंगे उतना ज़्यादा आपको, आप मार्क्स गेन कर पाएंगे। तो secret of you know success is here mugging up. सारी चीज़ें रटते रहो और uh, अगर आपको समझ में आती है तो वेल एंड गुड, नहीं आती है तब भी रटो। Between the fact, between the acts ये आपका 1941 में पब्लिश हुआ था। Sums up the magnifies Woolf's chief preoccupations, the transformation of life through arts, sexual ambivalence and meditation on the themes of flux of time and life presented simultaneously as corrosion and rejuvenation. तो इसमें जो बिटवीन द टू एक्ट्स है उसमें आप लोगों को ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। जो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ लाइफ है थ्रू आर्ट, मीन्स आर्ट को यूज़ करके किस तरह से लाइफ को चेंज किया जाएगा, सेक्सुअल एम्बिवेलेंस के बारे में, meditation on themes of flux of time and life, जो लाइफ की चेंजेस है उनके बारे में होगा, और कोरोशन एंड रिजुविनेशन की किस तरह से जो इंसान के अंदर जो फीलिंग्स हैं वो आ, घटती हैं, बढ़ती हैं और रिजुविनेट होती हैं, फिर से सही हो जाती हैं। All set in a highly imaginative and symbolic narrative encompassing almost all of the English history. This work is most lyrical. ये जो है उनका जितने भी वर्क्स लिखे गए हैं उसमें मोस्ट लिरिकल वर्क है और चीफली रिटन इन वर्स, और उन्होंने इसको वर्स में ज़्यादा लिखा है प्रोज के बजाय। While Woolf's work can be understood as Consistently in dialogue with the Bloomsbury group. वो ब्लूम्सबरी ग्रुप की हिस्सा भी थी, particularly its tendency informed by G Moore among others towards doctri doctrinaire rationalism. It is not a simple recapitulation of the courtly ideals. तो यहाँ पर आपको बिटवीन द एक्ट्स में दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है। एक तो उनका ये लास्ट वर्क है, पब्लिश हुआ था 1941 में, ये चीफली उन्होंने वर्सेस में लिखा था और इन्होंने टाइम के बारे में बताया है कि जो टाइम में जो चेंजेस आते हैं उसके बारे में पूरी इसकी स्टोरी है। अब कुछ वर्क्स हैं जिनको हम डिटेल उनकी समरी देखने की कोशिश करेंगे, पूरा समझने की कोशिश करेंगे जिससे हमें पूरी स्टोरी भी याद रहे। Jacob's Room summary. A light sea breeze and soothing sound of the seashore opened the novel. A wind, a widow and a mother of three boys whose name was Betty Flander. यहाँ पे ध्यान रखना आपका, उसका नाम है Betty Flander. Was busy writing a letter to her old friend. जो बिटी फ्लैंडर है इसके साथ में ये एक विडो है और यहाँ से स्टोरी शुरू होती है जैकब्स रूम की। वो अपने एक ओल्ड फ्रेंड को लेटर लिख रही है। The picturesque shore of Cornwall were a perfect playground for her boys, so she got some time for grieving for her dead husband. और जो वहाँ पे एक अच्छा एक प्लेग्राउंड है जिसमें उसके बच्चे खेलते हैं, जिसके जिससे वो क्या कर सकती है, अपने हस्बैंड के बारे में जिनकी डेथ डेथ हो चुकी है उसके बारे में दुख कर सकती है। मीन्स वो दुखी बैठी हुई है वहाँ पर। Later on the family return to their home which was situated in Scarborough. तो ये जो प्लेस है स्कारबोरो में है। ये एक विडो की कहानी है। आप लोग उस विडो का नाम क्या है, बेटी फ्लैंडर है। When night fell the terrible storm started. जब रात होती है तो बहुत ही भयंकर एक तूफान शुरू होता है। Having decided to check her uh, boys, Betty noticed Jacob took a goat skull and uh, जो जैकब है उसको एक क्या मिल गया है, गोट स्कल मिल गया है, ठीक है। He had found on the shore uh, to a bed with him. Uh, that was rather a strange picture picture to see the little boy and the skull of a dead animal lying together. वो जो जैकब है वो क्या करता है, उस गोट स्कल को अपने साथ लेकर आ जाता है। Although Betty was not a young woman and had three children, she had two suitors but never got married again. उसके दो सूटर्स हैं, मीन्स उसको पसंद करते हैं, लेकिन उसने दोबारा शादी नहीं की है। It turns out to be Jacob was bright young man for he managed to enter Cambridge University. यहाँ पे जो जैकब के बारे में है वो बिल्कुल ही ब्राइट, मीन्स बहुत अच्छा है, तेज़ है, और उसे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाता है। In spite of the fact that his family had never had a lot of money and upbringing could be described only as rural. और जो रहती है उसकी जो फैमिली है वो बिल्कुल रूरल है। He found good friends there once when he and one of his friend Timothy, तो जो जैकब का जो फ्रेंड है उसका नाम है आपका टिमोथी।
Visited the home town of the latter, जो टिमोथी के गांव, गांव जाते हैं, होम टाउन जाते हैं। Jacob met the rest of Timothy's family, Timothy की फैमिली से जैकब मिलता है। Both his mother and sister Mrs Durant, जो टिमोथी हैं उसकी मदर है Mrs Durant, and Clara like the Jacobs immensely. जो टिमोथी के घर में उसकी माँ है और उसकी बहन है, दोनों को जैकब बहुत पसंद आता है। हिया तो यहाँ पर आपका जो नोट डाउन करने हैं आपको जैकब्स रूम के कैरेक्टर्स आपको नोट डाउन करते चलने हैं। As soon as he graduated, Jacob left for London where he continue self education, earning his living by performing various jobs. His फिर वो लंदन चला जाता है उसके बाद, ठीक है। तो स्टोरी लाइन को आप देखेंगे तो जैकब क्या है, एक ब्राइट यंग मैन है, वो कैम्ब्रिज में जाता है, कैम्ब्रिज में उसका एक दोस्त बनता है टिमोथी, टिमोथी के साथ घर में आता है, वहाँ पे उसे मिसेस डूरेंट और क्लारा उसे पसंद करती हैं। उसके बाद वो लंदन चला गया है, वहाँ पे वो काफ़ी सारी जॉब्स करता है। His love life was rather unstable too, लेकिन उसकी जो लव लाइफ है वो बिल्कुल अनस्टेबल है। He had an affair with Florinda, यहाँ पे ध्यान रखना है कि उसका एक, उसकी जो उसका अफेयर है वो था फ्लोरिंडा के साथ में, who was beautiful but could hardly be characterised as well. Let's see the story again. जो फ्लोरिंडा है वो ब्यूटीफुल तो है लेकिन उसके कैरेक्टर के बारे में नहीं बोला जा सकता। नॉट uh, एग्जैक्टली उसके एजुकेशन को कैरेक्टराइज नहीं किया जा सकता कि उसकी एजुकेशन कैसी है। यहाँ पे है क्लारा। अब Clara who also move to London, Clara आ गई है, fail to attract his attention and so did Fanny. और जो फैनी है, फ्लोरिंडा है, क्लारा है, ये सभी उसकी लव लाइफ में आते हैं। For Jacob made up his mind to leave the city. अब जो जैकब है वहाँ से जाना शुरू कर देता है, मीन्स वहाँ से जाने का डिसाइड कर लेता है। At the age of 26, जब वो 26 साल का होता है, ही manage to realise his dream and visited Greece. वो उसको पता चलता है कि मेरा जो ड्रीम है मुझे कहाँ जाना है, ग्रीस जाना है। His journey could be more successful if he hadn't met Sandra Williams. अब वो सक्सेसफुल जर्नी होती है लेकिन बीच में उसे एक और लड़की मिलती है, उसका नाम है Sandra Williams, who also travelled across Greece with her husband. वो भी अपने हस्बैंड के लिए सा-, के साथ में आई है। Firstly he wanted to travel on his own and secondly he was too distracted by Sandra. और जो सांड्रा है वो उसको डिस्ट्रैक्ट करती है। So he return to London और वो फिर से लंदन आ जाता है। He didn't have a chance to get rid of his love sickness, और वो लव सिकनेस अब फील करता है सांड्रा के लिए। For soon enough the war broke, और वॉर शुरू हो जाता है। And Jacob join the army, Jacob finally army join कर लेता है। The man was killed during one of the numerous battles, और ये जो है वो, uh, मारा जाता है बैटल में।
अब स्टोरी देखेंगे मिसेस डालोवे की, ठीक है। तो इनका जो, इसका जो पब्लिकेशन हुआ था वो आपका है 14 मई 1925, तो 25 डालोवे, राइट। यहाँ से शुरू करते हैं। Is a novel by Virginia Woolf that details a day in a life of Clarissa Dalloway, ठीक है। इसको आपको याद रखना है कि इसमें सिर्फ एक दिन की स्टोरी है, किसकी? क्लैरिसा डैलोवे की। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो ये का, ये जो एक दिन की स्टोरी जिस नॉवल में होती है उसको हम कार्प डाइम बोलते हैं, C A R P E D I E M, ठीक है। कार्प डाइम नॉवल भी बोला जाता है। तो ये आपका लिटरेचर हम आपको याद रखना है कि मिसेस डॉलोवे क्या है, एक कार्प डाइम नॉवल है। तो इसमें हम बात कर रहे हैं क्लैरिसा डॉलोवे के बारे में, a fictional high society woman in a post world war England. It is one of Woolf's best known novels. और जो मिसेस डॉलोवे है वो बेस्ट नॉवेल्स में मानी जाती है। कार्प डाइम नॉवल है, इस वर्ड को बार बार यूज कर रहा हूँ, लाइक आप इन चीज़ों, इन वर्ड्स को ध्यान रखिए कि स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस हो गया, कार्प डाइम हो गया, ये सारे आपके जो रिलेटेड होते हैं किसी राइटर से, यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे आपको पूछ दिया जाएगा ब्लूम्सबरी ग्रुप का क्वेश्चन, अब ये एक्चुअल में टर्म तो हमारे पास सिलेबस में नहीं है, बट ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे कार्प डाइम, अब आप सोचेंगे कि ये कहाँ से आ गया होगा, तो कार्प डाइम आएगा है आपका डालोवे से। ओके, तो चलिए अब स्टोरी शुरू करते हैं। Clarissa Dalloway goes around London in the morning, getting ready to host a party that evening. जो क्लारिसा डलोवे है वो लंदन में मॉर्निंग में जा रही है इधर उधर, उसको शाम को उसको पार्टी होस्ट करनी है। The nice day reminds her of her youth spent in countryside in Burton. वो आ, सोच रही है कि जो उसने अपना यूथ टाइम जो स्पेंड किया था बर्टन में, उसके बारे में सोच रही है। And makes her wonder about uh, choice of husband, and she married the reliable Richard Dalloway. तो उसका जो हस्बैंड है क्लैरिसा डलोवे एक कैरेक्टर हो गया, उसका हस्बैंड जो है वो कौन है, रिचर्ड डलोवे है। Instead of enigmatic and demanding Peter Wells. और उसने किससे शादी कर ली थी, रिचर्ड डलोवे से, ना कि उसने पीटर वेल्स से शादी की। And she had not the option, और उसके पास ऑप्शन भी नहीं था किससे शादी करने के अलावा रिचर्ड डलोवे के। And to be with the close friend Sally Seton. Peter reintroduces the, uh, these conflicts by paying a visit that morning. और जो पीटर है वो वहाँ पर आ जाता है दोबारा से, तो इस बात से उसके माइंड में कन्फ्लिक्ट चलने लग जाते हैं। मीन्स उसे पसंद तो कौन था, पीटर वेल्स था, लेकिन वो उसे शादी करनी पड़ी किससे, रिचर्ड डलोवे से। Septimus Warren Smith, first world.
Septimus Warren Smith, a First World War veteran suffering from deferred traumatic stress. जो सेप्टिमस वॉरेन स्मिथ है उसे एक ट्रॉमेटिक सिचुएशन में है, वो आ, मानसिक तौर पे क्या है, बहुत परेशान है। Spends his day in the park with his Italian wife Lucrezia. जो सेप्टिमस वॉरेन स्मिथ है उसकी वाइफ कौन है, लुक्रीजिया है। और ध्यान रखना है कि वो वर्ल्ड वॉर वेटरन है, उसने वहाँ पे काम किया है, तो बुरी तरह से ट्रॉमेटिक फील करता है। Where Peter Wells observes them, Septimus is visited by frequent and indecipherable hallucinations. अब जो है सेप्टिमस है वो काफ़ी परेशान है, बस आपको इतना याद रखना कि वो ट्रॉमेटिक सिचुएशन में है। Mostly concerning his dear friend Evans who died in the war. उसने अपने दोस्त को मरते हुए वहाँ देखा है, इसलिए वो उस uh, एक जो उसके दिमाग में पिक्चर है उसे नहीं भूल पा रहा है। Later that day after he prescribed involuntary commitment to the psychiatric hospital, he commits suicide by jumping out of the window. और जो सेप्टिमस वॉरेन स्मिथ है उसको जब हॉस्पिटल ले जाया जाता है तो वो सुसाइड कर देता है। Clarissa's party in the evening is slow success. It is attended by most of the characters she has met through the book, including people from her past. उसे क्लैरिसा की जो पार्टी है वो एक स्लो सक्सेस बनती है, मीन्स धीरे धीरे उस उसमें ज्वाइन लोग करना शुरू कर देते हैं। ओके, सो देन कैरेक्टर्स, वो बहुत सारे कैरेक्टर्स से वहाँ पर मिलती है जिससे जिनसे वो पहले मिली होती है। अगर हम बात करें कि जो पीटर है उससे हो गया, और भी जो उसकी फ्रेंड्स थे वो हैं। She hears about Septimus suicide at the party and gradually comes to admire this stranger's act, which she considers an effort to preserve the purity of his happiness. और जो क्लैरिसा है वो सुसाइड को प्रेज करती है, इस बात के लिए प्रेज करती है कि जो इंसान है उसने अपनी हैप्पीनेस को प्रिजर्व करने के लिए सुसाइड किया है। और इसी के साथ ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। मीन्स जो पार्टी है वो शुरुआत उसने मॉर्निंग में की थी और शाम को ख़त्म हो जाती है। तो आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या याद रखनी है इसमें एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। मिसेस डॉलोवी है, ठीक है, और ये जो मिसेस डॉलोवी है उनका नाम जो है वो है आपका क्लैरिसा डॉलोवी। वो किसकी वाइफ हैं? वो हैं आपका रिचर्ड डॉलोवी की वाइफ हैं। उससे पहले वो पीटर वेल्स से शादी करना चाहती थी। अब स्टोरी की बात करते हैं, चलिए नेक्स्ट वाली सीधे टू दी लाइट हाउस की बात करेंगे तो पब्लिश हुई थी 1927 में, Virginia Woolf की है।
और ये है आपकी रैमसे फैमिली में ये आ, के सेंटर में, मतलब जो रैमसे फैमिली है वो सेंटर में है, उन्हीं की इसमें स्टोरी है। Their visit to Isle of Skye, वो कहाँ जाते हैं? आइल ऑफ स्काइप में जाते हैं इन स्कॉटलैंड। और ये जो स्टोरी है वो किसके कि, किस टाइम पीरियड के बारे में है? ये है आपकी 1910 एंड 1920s। तो इसमें जो प्लॉट समरी है वो कुछ पार्ट्स में डिवाइड की गई है। तो पार्ट फर्स्ट की बात करें तो पार्ट फर्स्ट का नाम है आपका द विंडो। आप इसके पार्ट जितने पार्ट हैं उनको भी सीरीज वाइज लिख लीजिए। The novel is set in Ramsay's summer home in Hebrides in on the Isle of Skye. जैसा मैंने कहा कि वो स्कॉटलैंड में आइल ऑफ स्काइप में जा रखे हैं। कौन है? Ramsay family. This section begins with Mrs Ramsay. इसमें जो फर्स्ट है वो है आपकी मिसेस रैमसे हैं। Assuring her son James that they should be able to visit the lighthouse on the next day. जो रैमसे फैमिली है वो uh, कहाँ जाएगी? नेक्स्ट डे लाइट हाउस में जाएगी। इसके इंट्रोडक्शन में भी पहले मैं बता चुका हूँ कि यहाँ पर जो रैमसे फैमिली है उसके सेंटर में है और दिखाने की कोशिश की हुई है इंग्लैंड का, इंग्लैंड की जो सोसाइटी है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम की। तो यहाँ पे दो कैरेक्टर हमें ऑलरेडी मिल गए हैं, मिसेस रैमसे हो गया है और उसका सन जो है वो जेम्स है। उन्होंने कहा कि वो कहाँ जाएंगे? लाइट हाउस में देखने जाएंगे। This prediction is denied by Mrs Mister Ramsay. जो मिस्टर रैमसे उन्होंने इस प्रिडिक्शन को मना कर दिया है। Who voices his certainty that the weather will not be clear. उन्होंने मिसेस रैमसे ने कहा कि हम वहाँ नहीं जाएंगे क्योंकि वेदर जो है वो क्लियर नहीं रहेगा। An opinion that forces a certain tension between Mrs and Mister Ramsay. जो मिस्टर मिस मिसेस रैमसे है इसी बात पे उन दोनों का झगड़ा हो जाता है। And also between Mister Ramsay and James, और जो उनका बेटा है मिस्टर जेम्स उससे भी uh, उनका जो डिस्टर्बेंस है वो शुरू हो जाता है। This particular incident is referred to on various occasions throughout this section, especially in the context of Mr. and Mrs. Ramsay's relationship. यहाँ पे जो ये शो होता है वो मिस्टर और मिसेस रैमसे की रिलेशनशिप को भी शो करता है। The Ramsay and their eight children have been joined at the house by a number of friends and colleagues. यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह कि उनका उनके आठ बच्चे हैं और उन सभी के जो फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, वो सभी वहाँ पर आते हैं। One of them Lily Briscoe, ध्यान रखना है कि जो सेंटर एक कैरेक्टर है वो कौन सी है? लिली ब्रिस्को है। Begins the novel as a young uncertain painter, और वो कौन है? पेंटर है। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, याद रखिए। Attempting a portrait of Mrs Ramsay and James, Briscoe finds herself plagued by doubts throughout the novel. यहाँ पे जो लिली ब्रिस्को है वो क्या करना चाह रही है? मिसेस मिस्टर सॉरी मिसेस रैमसे और जेम्स का पोर्ट्रेट बनाना चाह रही है, लेकिन वो फिर भी क्या है, वो बार बार उसके अंदर जो है वो कन्फ्यूजन्स आते रहते हैं। Doubts largely fed by the claims of Charles Tansley another guest और जो डाउट्स हैं वो बार बार कौन उसके दिमाग में डालता है, चार्ल्स टेंसले। तो ये उसमें कैरेक्टर है। अनदर गेस्ट, वो भी गेस्ट ही है उनके घर पे आया हुआ, who asserts that women can neither paint nor write. और उनका जो उसका जो मानना है वो ये है कि जो वुमेन है वो ना तो पेंट कर पाती हैं और ना ही लिख पाती हैं। Tansley himself is an admirer of Mister Ramsay, और वो मिस्टर रैमसे को एडमायर करता है, ये philosophy professor and his academic treatise. तो यहाँ पे जो बेसिकली जो स्टोरी है वो क्या है, आपकी रैमसे फैमिली की स्टोरी है। वहाँ पे जो ब्रिस्को है वो क्या है, आपके पेंटर है, वो कुछ पेंट करना चाहती है, बट जो बहुत सारे वहाँ पर गेस्ट आते हैं, जो फ्रेंड्स एंड कलीग्स वहाँ पे आते हैं, क्योंकि उसके एट चिल्ड्रन हैं, और उनका जो झगड़ा है किसका, मिस्टर मिस्टर रैमसे और उसकी वाइफ मिसेस रैमसे, इनका जो बीच में जो झगड़ा चलता है उसकी वजह से जो ब्रिस्को है, ब्रिस्को बहुत डिस्टर्ब फील करती है। और ये जो टेंशन आपको दिखाई दे रही है इनके रिलेशनशिप में, ये सारी ब्रिटेन की जो उस टाइम की वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम की टेंशन है उसका एक हम कह सकते हैं रिप्रेजेंटेशन है। Then in this story, इस सेक्शन जो ये सेक्शन है क्लोज होता है डिनर पार्टी के टाइम पे। वहाँ पर एक और कैरेक्टर आता है, उसका नाम है ऑगस्टस कार्मी कार्मिकेल, जो भी एक विजिटिंग पोइट है और वो सेकंड सर्विंग ऑफ सूप मांगता है मिसेस रैमसे से, and she nearly snaps at him. Mrs Ramsay is herself a sort of of sorts when Paul Raleigh, ये सारे उसमें कैरेक्टर हैं, Minta Doyle, two acquaintances whom she has brought together in engagement, arrive late to dinner as Minta has lost her grandmother's brooch on the beach. तो जो मिंटा है ये भी कैरेक्टर है। तो स्टोरी फाइनली जो फर्स्ट सेक्शन है वो ख़त्म होता है एक डिनर पार्टी पे, जहाँ पर ये सारे कैरेक्टर्स वहाँ पर मिलते हैं। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं टाइम पासेस। टाइम पासेस में क्या होता है, second section time passes gives a sense of time passing, absence and death. किस किस चीज़ के बारे में है सेकंड पार्ट, ये है आपका टाइम पासिंग और एब्सेंस के बारे में, डेथ के बारे में। टेन इयर्स पास, दस साल बीत चुके हैं, during which the first world war begins and ends. और इसी टाइम पे क्या था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ था और ख़त्म हुआ था। मिसेज रैमसे डाइज, जो मिसेज रैमसे हो मर जाती है। As do two of her children Prue dies from complication of child birth, और uh, जो दो बच्चे हैं वो भी मर जाते हैं। And Andrew is killed in the war, जो एंड्रयू है वो वॉर में मर जाता है। तो आप पूरी सोसाइटी का देख सकते हैं कि जो फैमिली कंडीशंस है वो किस तरह से उस टाइम पे थी। Mrs Ramsay is left adrift without, sorry Mister Ramsay, जो मिस्टर रैमसे है उसको वो बिल्कुल अब अकेला है, without his wife to praise and comfort him during his bouts of fear and anguish regarding the longevity of his philosophical work. और जो उसका फिलोसॉफिकल वर्क उसमें काम वो कर रहा है उसमें उसको प्रेज या कंफर्ट करने के लिए आ, उसकी वाइफ उसके साथ नहीं है, वो बिल्कुल अकेला है। अब this section is told from an omniscient point of view and occasionally from Mrs McNab's point of view. तो ये एक ऑमनीसाइंट पॉइंट ऑफ व्यू से बात की गई है यहाँ पे। Omniscient point of view means होता है कि जो पूरे वर्ल्ड में हर कोई उसको इस तरह से सोचेगा, right. And Mrs Nacap's point of view use किया जाता है इस बात को बोलने के लिए। जो McNab work worked in Ramsay's house since the beginning, और क्योंकि ये जो बात है, जो पूरी सेकंड पार्ट है, ये जो मैकनेब है वो उनके यहाँ पे एज ए सर्वेंट वर्क करती है और शुरुआत वहाँ पे रहती है, इसलिए पूरी स्टोरी मिसेस मैकनेब ही बोलती है। Thus provides a clear view of how things have changed in the time and summer house has been unoccupied. और वो पूरे जो दस साल का टाइम है वर्ल्ड वॉर का, आ, उसके बारे में और जो रैमसे फैमिली है उसकी स्टोरी पूरी कौन सुनाती है, मिसेस मैकनेब सुनाती है। अब जैसे हमने देखा था कि जो पार्ट फर्स्ट था उसमें क्या हुआ था कि जो मिसेस रैमसे थी उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि चलो लाइट हाउस चलते हैं। उनका जो बेटा जेम्स था उसने भी कहा कि चलो चलते हैं लाइट हाउस, लेकिन बीच में आ जाते हैं मिस्टर रैमसे। मिस्टर रैमसे इस बात के लिए मना कर देते हैं कि लाइट हाउस पे नहीं जाना क्योंकि वेदर ठीक नहीं है। इस बात पे मिस्टर रैमसे और मिसेस रैमसे का झगड़ा हो जाता है। तो अब क्या होता है फाइनल सेक्शन में देखिए, फाइनल सेक्शन में क्या होता है कि जो है वो लाइट हाउस उसका पार्ट है, जो पार्ट का नाम है, जो रैमसेज, जो रिमेनिंग रैमसेज हैं, जो बचे हुए हैं रैमसेज फैमिली में और गेस्ट हैं, वो सोचते हैं कि हम कहाँ जाएंगे, लाइट हाउस जाएंगे। तो फाइनली उनका जो प्लान है taking the long delayed trip, जो उनका एक लॉन्ग डिलेड ट्रिप थी लाइट हाउस के लिए, वो अपनी डॉटर के साथ जो बची हुई है और सन जेम्स, जेम्स भी अभी बचा हुआ है, तो कैमिलिया और जेम्स के साथ वो कहाँ जाते हैं, लाइट हाउस जाने के लिए प्लान करते हैं।
और जो उसके बाकी रैमसे के जो बाकी चिल्ड्रन हैं वो सभी के सभी अनमेंशनड है, मीन्स उनको मेंशन नहीं किया गया है। The trip almost does not happen as the children are not ready but they eventually set off. जो उनके ट्रिप है वो ऑलमोस्ट नहीं होती है क्योंकि उनकी, उनके बच्चे तैयार नहीं होते हैं। एज दे ट्रैवल, अब उन्होंने शुरू कर दिया, बट इवेंचुअली वो शुरू करते हैं जाने के लिए तैयारी। अ, जैसे ही वो ट्रैवल शुरू करते हैं, children are silent in protest at their father for forcing them to come along. और जो बच्चे हैं वो बिल्कुल चुप रहते हैं क्योंकि वो अब जाना नहीं चाहते। However, James keeps the sailing boat steady and rather than receiving the harsh word he has come to expect from his father, he hears praise, providing a rare moment of empathy between father and son. Uh, son. अब यहाँ पर क्या होता है कि वो सोचता है कि, अ, चला, मीन्स वो सभी बैठे हुए हैं नाव में, जेम्स जो है वो अपनी नाव, अ, सेल कर रहा है, उसको आगे बढ़ा रहा है। वो सोच रहे हैं कि उनका जो, उनके जो फादर हैं वो उनसे बुरी तरह से बात करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। Uh, Cam's attitude towards her father changes also, और इस बात से कि उनके फादर ने उनसे बहुत अच्छे से बात की है, इसलिए कैम जो है, उनकी बेटी जो है, उसका भी एटीट्यूड क्या हो गया, बिल्कुल चेंज हो गया फादर की तरफ से। From resentment for eventual admiration, और वो बाद में लास्ट में अपने फादर को एडमायर करती है। They are accompanied by the sailor McAllister and his son who catches fish during the trip. उन्हें आगे चलकर एक और कैरेक्टर मिलता है, उस कैरेक्टर का नाम है मैकेलिस्टर और उसका बेटा। वो क्या करते हैं, वहाँ पे फिशिंग करते हैं। The son cuts a piece of flesh from a fish he has caught to use for bait, throwing the injured fish back into the sea. While they set sail for a lighthouse, Lily attempts to finally complete the painting she has held in her mind. तो ध्यान, ध्यान ये रखना है कि जो लिली थी, लिली ब्रिस्कोव थी, उसने फाइनली क्या कर लिया, अपनी पेंटिंग बना ली है, आ, जो शुरुआत से ट्राई कर रही थी। She reconsiders her memory of, uh, Mrs, uh, and Mister Ramsay, balancing the multitude of impers-, impressions from 10 years ago, an effort to reach towards an objective truth about Mrs. Ramsay and life itself. वो इन सभी चीज़ों के बारे में सोचती है, मिसेस रैमसे और उनकी लाइफ के बारे में। Upon fishing the painting, finishing the painting, just as the sailing party reaches to lighthouse and seeing that it satisfies her, she realizes that the execution of her was, vision is more important to her than the idea of leaving some sort of legacy in her work. तो फाइनली वो अपनी पेंटिंग शुरू, अ, ख़त्म कर देती है। तो इसके साथ ही ये सारे कैरेक्टर्स के नाम हम कर चुके हैं और जो स्टोरी है वो फाइनली रैमसे फैमिली की हमने देखी।
अब जो स्टोरी है ऑरलैंडो अ बायोग्राफी, इसको देखते हैं, जिसमें कि जो एक आदमी होता है वो थ्री सेंचुरीज़ के लिए जीता है। तो इसमें जो ऑरलैंडो है is a novel published in 1928, जो फर्स्ट पब्लिश हुई थी 1928 में हुई थी। आप लोगों को ये नोट डाउन करना है। A high spirited romp inspired by tumultuous family history of the aristocratic poet and novelist Vita Sackville West. Woolf's lover and close friend, it is arguably one of her most popular novel. और ये जो है मोस्ट पॉपुलर नॉवल में उनकी है। ये एक सटायरिकल फॉर्म में लिखी गई है। The book describes the adventures of a poet who changes sex from man to women and lives for centuries. इसमें जो डिस्क्राइब किया गया है वो एक पोइट के बारे में। अब वो पोइट जो रियल लाइफ में है, वो रियल लाइफ में कौन पोइट है, वो वो है आपका वीटा सैकवेल वेस्ट। इससे उन्होंने इसको इंस्पायर होकर लिखा था। और जो ये पोइट है ये क्या करता है, ये अपना सेक्स चेंज कर देता है women to man, man to women sorry, और ये थ्री सेंचुरीज के लिए जीता है, मीन्स तीन सौ साल के लिए ये जीता है। Meeting the key figure of English literary histories, और क्योंकि वो तीन सौ साल उसका, उसकी लाइफ है, इसलिए वो बहुत सारे लिटरेरी जो फिगर्स हैं उनसे मिलता है, पोइट्स एंड राइटर्स से मिलता है। कंसिडर्ड अ फेमिनिस्ट क्लासिक, ये एक फेमिनिस्ट वर्क है, फेमिनिस्ट क्लासिक है। The book has been written about extensively, extensively by scholar of women's writing, gender and transgender studies. तो ये सारी चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट हैं। The eponymous hero is born as a male. Eponymous का मतलब होता है, ये आप अपनी वोकैबुलरी के लिए भी याद कर लीजिए, वोकैबुलरी में काम आ सकता है। इपोनिमस का मतलब होता है जिसकी पहचान नहीं होती, ऑलराइट, जिसकी हमारे पास क्या नहीं है, पहचान नहीं है। Hero is born as a male nobleman, ये एक मेल नोबलमैन की तरह पैदा होता है, मीन्स ये मेल है। In England during the reign of Elizabeth first, ये एलिजाबेथ फर्स्ट के टाइम में की स्टोरी है। He undergoes a mysterious change of sex as eight of thirty, जैसे वो तीस साल का होता है तो उसके सेक्स में चेंज आ जाता है, मीन्स वो जो मैन था वो वुमेन बन जाता है। Lives for more than three hundred years, तीन सौ साल ये जीता है। Into modern times without ageing perceptibly, वो परसेप्टिवली चेंज मीन्स उसके अं-, अंदर वो बूढ़ा नहीं होता simply. As a teenage boy he the handsome Orlando serves as a page at Elizabethan court. जो ऑरलैंडो है जब वो एक टीनेज लड़का था तो एलिजाबेथ कोर्ट में भी रहा। And becomes favourite of the elderly queen, और जो ऑरलैंडो है वो एलिजाबेथ का क्या है, फेवरेट भी, फेवरेट भी रहता है। After her death He falls deeply in love with Sasha, और उसे किससे प्यार हो जाता है? साशा से प्यार हो जाता है। Somewhat feral princess in the entourage of the Russian embassy, ये जो है ये फेरल प्रिंसेस है। This episode of uh, love and ice skating against the background of the celebrated frost fair, frost fair में है, held on the frozen Thames river. जो ये फ्रॉस्ट फेयर होता है ये थेम्स रिवर पर होता है। ग्रेट फ्रॉस्ट ईयर ऑफ 1608 की ये कहानी है। When uh, bird froze in mid-air and fell like stones to the ground. ना जबकि जो बर्ड्स थी वो भी क्या हो गई थी, फ्रोजन हो गई थी। Inspired some Virginia Woolf's most bravura writing. तो यहाँ पे मीन्स जो थीम है वो इस टाइम की है। The great frost of 1608 का भी उसमें स्टोरी बताई गई है। Great statesman in the beards and ruffs dispatched affairs at state under the crimson royal pagoda. जो ग्रेट फ्रॉस्ट है उसका सिंपली यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया गया है। अब उसका क्यों डिस्क्रिप्शन दिया गया है उसका रीज़न हम थोड़ी सी थोड़ी देर में जानेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए कि जो फ्रोजन रोजेज हैं fell in showers when the queen and her ladies walked abroad. जो क्वीन है उधर से चलती हैं तो वहाँ पे जो फ्रोजन रोजेज हैं वो गिरते हैं। Near London Bridge where the river had frozen and depth some twenty fathoms, twenty fathom तक पूरा फ्रोजन हो चुकी है वो रिवर। और wrecked wherry boat was plainly visible. और एक जो आ, एक जो बोट है वहाँ पे वो भी क्या है दिखाई दे रही है, क्योंकि उसमें भी आ, एक लेडी है, ओल्ड बम्बोट वुमेन है, वो भी उसके साथ फ्रोजन हो चुकी है और आ, बिल्कुल वो दिखाई दे रही है। उसमें क्या है देखिए, उसकी जो लैप है उसकी गोद में क्या है, फुल ऑफ एप्पल्स हैं, वो ये हमें देखने को वहाँ पे मिल रहा है। And it looks like she वो about to serve a customer, कि वो जो एप्पल्स हैं वो किसी को दे रही हैं। अब ये ध्यान से देखिए कि ये जो uh, हमें दिखाई दे रहा है कि ये एक रिवर है, उसमें एक uh, बाकी चीज़ें हैं, सारी चीज़ें फ्रोज़न हो चुकी हैं। अब धीरे धीरे वो मेल्ट हो रही हैं। द मेल्टिंग ऑफ आइस, जो मेल्टिंग ऑफ आइस है उसको किस चीज़ से कोइंसाइड्स किया गया है? Sasha's unfaithfulness and sudden departure from for Russia. तो जो साशा है वो क्या उसका अनफेथफुलनेस दिखाया गया है, क्योंकि ऑरलैंडो के साथ, ऑरलैंडो उससे प्यार करता है, ओके, और वो सडनली वो रशिया चली गई है। तो इस तरह से दिखाया गया कि जो आइस जो सडनली मेल्ट हो रहा है वो साशा की तरह है। दे तो इसको आपको याद रखने में इजी होगा कि साशा से रिलेटेड ये स्टोरी है। Desolate Orlando returns to writing the oak tree. अब जो डेसोलेट अकेला जो ऑरलैंडो है वो लिखता है एक पोएम द ओक ट्री। अब ये क्वेश्चन आ सकता है कि उसने कौन सी पोएम लिखी। ओके, सो ये था आपका the oak tree, a long poem started and abandoned in his youth, जो कि एक बहुत लंबी पोएम है जो कि उसने अपने यूथ में छोड़ दी थी। जब वो जवान था तब उसने इस वर्क को लिखने की कोशिश की थी। He meets and hospitably entertains an in invidious poetaster. उन्होंने एक पोइटेस्टर निकोलस ग्रीन की पोइटेस्टर भी उन्होंने देखी। Who proceeds to find fault with Orlando's writing. Orlando उनको अपनी राइटिंग दिखाता है, वो उसमें कुछ मिस्टेक्स बताते हैं। Later Orlando feels betrayed on the learning that he has been lampooned in one of Green's subsequent, uh, work. बाद में ऑरलैंडो खुद को देखता है कि उसको बुरी तरह से यूज किया गया था ग्रीन के किसी वर्क में। अ पीरियड, यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि 300 साल वो जिया है, तो वो एलिजाबेथन एज से जिया है, तो आपको पता है कि जो ग्रीन है वो आपका कौन सा है, आपका एक यूनिवर्सिटी विट्स है, ठीक है, वो यूनिवर्सिटी विट्स का हिस्सा है। यूनिवर्सिटी विट्स अगर आपको याद नहीं होते हैं तो शॉर्टकट याद, याद रख सकते हैं P G K L M N. Okay, ये P G K L M N याद रखिए, आपको सारे यूनिवर्सिटी विट्स एक ही साथ याद हो जाएंगे। ये पीले, ये ग्रीन है, ये किड, ये ल-, उम, लिली, ये मार्लो, ओके, और थॉमस नैश। तो यहाँ पे उन्हें कौन मिलता है, क्योंकि जो ऑरलैंडो है कब से कब तक जी रहा है, वो जी रहा है आपका एलिजाबेथन पीरियड से 300 इयर्स तक। ओके, तो वहाँ पे उन्हें ग्रीन भी मिलते हैं जो पोइटेस्टर उनका वर्क था उसमें, और बाद में उन्हें लंपून करते हैं, मीन्स उनके बारे में लिखते हैं। A period of, uh, contemplating love and life leads Orlando to appreciate the value of his ancestral stately home, which he proceeds to furnish lavishly. There he plays host to the populace. वहाँ पे वो अपने एक, uh, घर में चला जाता है जो इसका एंसेस्ट्रल घर है। Ennui sets in and Orlando feels harassed by persistent suitor. यहाँ पे एक जो कैरेक्टर, नया कैरेक्टर है वो आता है एन्यूई, और वो हैरेस फील करता है Orlando. The tall and somewhat androgynous archeress Harriet, leading Orlando to look for a way to leave the country. He is appointed by King Charles II as an ambassador to Constantinople. उसको, अ, जो चार्ल्स सेकंड है कॉन्स्टेंटिपोल में अपना एम्बेसडर बनाता है। Orlando performs his duties well until a night of civil unrest and murders riots, murderous riots. तो जो है ऑरलैंडो बहुत अच्छे से अपना सारी ड्यूटीज़ करता है, लेकिन एक दिन अनरेस्ट हो जाते हैं, दंगे हो जाते हैं।
He falls asleep for a period of days, वो उससे नींद आ जाती है, and other can not rouse him, और बाकी लोग उसे उठा नहीं पाते हैं। Orlando awakens to find that he has metamorphosed by into a woman, और, uh, जब वो उस दिन उठता है तो अचानक उसे दिखता है कि उसको एक वुमेन बना दिया गया है। मेटामॉर्फोस्ड मीन्स होता है चेंज करना किसी चीज़ को। The same person with the same personality and intellect but a woman's body. सारी चीज़ें सेम हैं बट उसको एक वुमेन बना दिया गया है। Although the narrator of the novel professes to be disturbed and, uh, befuddled by Orlando's change, the fictional Orlando complicitly accept the change. जो ऑरलैंडो है उसने इस चेंज को कंप्लीटली एक्सेप्ट कर देता है। From here on, Orlando amorous inclination changes frequently. She biologically female, now she stays biologically female. अब उसकी जो लाइफ है वो बायोलॉजिकली अब वो फीमेल ही रहती है। अब ध्यान देना यहाँ से अब उस शी उसके लिए यूज हो रहा है ही की जगह। द नाउ लेडी ऑरलैंडो, जो अब जो लेडी ऑरलैंडो है, कवर्टली एस्केप्स कॉन्स्टेंटिपोल। अब क्योंकि वहाँ से उसे भागना पड़ता है क्योंकि उसे नहीं पता कि बाकी लोगों को नहीं पता कि वो चेंज हो चुका है किसमें, एक वुमन में। The company of a gypsy clan, अब वो एक जिप्सीज लोगों के साथ में चलता है, नहीं पता अगर आप लोगों को जिप्सी, तो जिप्सी वो लोग होते हैं जो बिना घर के घूमते हैं। She adopts the way of until life until its essential conflict with her upbringing leads her to head home. Only on the ship back to England with her con-, constraining female clothes and an incident in which a flash of her ankle nearly results a sailor's falling to his death. Does she realize the magnitude of becoming a woman? अब उसे बाद में वुमेन बनने के मैग्नीट्यूड के बारे में पता चलता है। She concludes it has an overall advantage, declaring, Praise God, I am a woman. Back, back in England, Orlando is hounded again by the Archduchess, who now reveals her, herself to be a man, the Archduke Harry. अब जो आर्चड्यूक हैरी है वो अब उसको हाउंड करना शुरू कर देता है। Orlando invites his marriage proposal. She goes on to switch gender roles, dressing alternatively as man and women. और जो ऑरलैंडो है वो बाद में जो ड्रेस, उसका ड्रेसिंग होता है अल्टरनेटिवली रहता है, कभी मैन कभी women. Orlando engages energetically with the life in eighteenth and nineteenth century. जो ऑरलैंडो है वो नाइनटी, एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी में भी वो जीता है। Holding courts, court with great poets, notably, uh, notably Alexander Pope. वो रहते हैं अलेक्जेंडर पोप के साथ में भी वो टाइम बिताते हैं। Crick Nick Green apparently also timeless reappears the and promotes Orlando's writing, promising to help her publish the Oak Tree. और जो निक ग्रीन है वो उसके साथ में उसको प्रॉमिस करता है कि उसका जो ओक ट्री उसने सॉन्ग लिखा था उसको भी क्या करेगा, पब्लिश करेगा। Orlando wins a lawsuit over her property and marries a sea captain, और बाद में एक सी कैप्टन को इसे शादी कर लेता है। मार्म ड्यूक बॉन थ्रॉप शेलमर्डाइन, ये इतना बड़ा नाम है, आप लोगों को ये याद करना है। Like Orlando he is gender non conforming, वो भी क्या है ऑरलैंडो की तरह जेंडर नॉन कन्फर्मिंग है। And Orlando attributes the success of their marriage to this similarity, और ऑरलैंडो कहता है क्योंकि वो दोनों के दोनों बदलते रहते हैं, कभी मैन में कभी वुमेन में, तो इसलिए ऑरलैंडो कहता है कि हाँ इसी की वजह से हमारी जो मैरिज है वो अच्छी चलती है। In 1928 she publishes the oak tree, उसका जो वर्क था ओक ट्री, जो उसकी पोएम थी लॉन्ग पोएम, वो पब्लिश होती है। Centuries after starting it and wins a prize. The novel's ending, Orlando's husband flies over the mansion in an aeroplane which hovers above Orlando until Shelmerdine leaps, uh, to the ground. The a stray bird flies over his head and Orlando exults, It's the goose, the wild goose. The novel ends on the final stroke of midnight of on Thursday. यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है कि जो ख़त्म होती है वो होती है थर्सडे अक्टूबर 11, 1928 में ये नॉवल ख़त्म होती है। The day, the day the novel would be published. और ये, ये एक, एक वुड बी टाइम भी है कि जबकि वो पब्लिश हो गए वो नॉवल। इसके बाद जो फाइनल हम वर्क आज बात करेंगे वो है द वॉइस, वॉइस आउट के बारे में। रेचल विनरेस जो है embarks the South America on her father's ship and is launched on a course of self. Let's see that कि वो अपने फादर के शिप से वो कहाँ जा रहा है, साउथ अमेरिका जा रहा है। Discovery in a kind of modern mythical voice, the ये एक मिथिकल वॉइस के बारे में है। The mismatched jumble of passengers provide Woolf with an opportunity to satirize his Edwardian life. जो एडवर्ड, किंग एडवर्ड थे, उनके टाइम की जो लाइफ थी उसको बताने की कोशिश की गई है। The novel introduces Clarissa Dalloway, the central character of Woolf's later novel Mrs Dalloway. जो क्लैरिसा डॉलोवे है इस वर्क में देखने को मिलती है। Two of the other characters were modelled after important figures of Woolf's life. Sir John Hurt देखने को मिलते हैं। Fictional portrayal of Lytton Strachey भी उसमें देखने को मिलते हैं। ये सारे जो कैरेक्टर उन्होंने रखे हैं ये सब उस वर्क में हैं। And Helen Ambrose is, uh, to some extent inspired by Woolf sister Vanessa Bell. और जो हेलन एम्ब्रोस है वो एम्ब्रोस है वो वेनेसा बेल जो वुल्फ की अपनी सिस्टर है उसका रिप्रेजेंटेशन है। मीन्स जो वर्क में हमें कैरेक्टर हेलेसा, हेलेन एम्ब्रोस मिलती है वो एक्चुअल में वेनेसा बेल है। Rachel's journey from the cloistered life in a London suburb to freedom, challenging intellectual discourse and discovery very likely reflects Woolf's own journey from repressive household to intellectual stimulation of the Bloomsbury Group. तो यहाँ पे जो, अ, यहाँ पे जो कैरेक्टर है आपका रेचल, उसकी जर्नी दिखाई जाती है कि वो लंदन से वो बिल्कुल फ्री होकर जा रहा है। तो यहाँ पे Virginia Woolf की जो लाइफ थी, हाउस होल्ड लाइफ थी, उससे वो बाहर निकली थी। अगर आप देखेंगे कि ब्रिटेन को अगर आप एटीन, अ, सेवनटीन, एटीन सेंचुरी में अगर आप देखेंगे तो जो वुमेन थी उनको बहुत रिप्रेस किया जाता था, उनको एक हाउस होल्ड में ही रखा जाता था, वो प्रॉपर्टी नहीं कर सकती थी, रख सकती थी, वो, अ, जॉब नहीं कर सकती थी, उन्हें बस घर में रहना था। ओके, तो वहाँ से जो Virginia Woolf की जो लाइफ की जर्नी थी वो बाहर निकलती है, वही जर्नी उन्होंने रेचल के थ्रू दिखाई है। और उन्होंने बाद में जो है वो ब्लूम्सबरी ग्रुप को ज्वाइन किया, तो इसके साथ उन्हें फ्रीडम मिली थी। इसी चीज़ को उन्होंने इस नॉवल में दिखाया था। So with this we are ending this lesson. हम इस लेसन को एंड कर रहे हैं। होपफुली आपने मोस्ट ऑफ कैरेक्टर्स नोट कर लिए होंगे जो आपके, अ, इसमें जितने नॉवेल्स के नेम हैं, उनका पब्लिकेशन डेट है, कैरेक्टर्स हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने बताई जैसे stream of consciousness and Carpe Diem and other things you have already done. So see you in next work. Till then, good luck for exams. Bye bye.